Hello guys, welcome back Sunil Autocar. So आज आप सभी के सामने पेश है ये हमारी All New Nissan Magnite और अभी आप लोग देख रहे हैं Nissan Magnite के Base Model XE को। तो आज इसी को भाई साहब प्रॉपर डिटेल में कवर करेंगे। कंपनी भाई साहब अभी आपको इसके बेसिक मॉडल से इसमें ऑटोमेटिक का ऑप्शन, इसके साथ ये रेड कलर एंड यहाँ पे काफी सारे स्टैंडर्ड फीचर आपको ऑफर किए जाते हैं इस कार के साथ। प्राइस रेंज की बात कर ले तो छह लाख से इसका ये एक्स में पे Base Model स्टार्ट होगा एंड टॉप मॉडल भी जाता है टेन लाख प्लस तक। इंजन स्पेक सिर्फ आपको उसमें एक ही मिलता है वन पॉइंट जीरो लीटर का पेट्रोल इंजन ऑप्शन, जिसमें आपको मैनुअल एंड ऑटोमेटिक दोनों यहाँ पर ट्रांसमिशन देखने को मिल जाएंगे। वेरिएंट्स यहाँ पे इसका बेस रहेगा XE, XL, XV, XV premium and XV premium optional इसका टॉप मॉडल देखने को मिल जाता है। अब आइए चलते हैं गाड़ी की फ्रंट प्रोफाइल की तरफ, देखते हैं यहाँ पे क्या कुछ देगा, फिर चलेंगे कार के इंटीरियर में। रेड कलर में भाई साहब काफ़ी ज़बरदस्त लग रही देखने में। ये इसकी मस्कुलर सी पूरी फ्रंट प्रोफाइल। ग्रिल की तरफ आते तो बड़ा सा यहाँ पे निसान का logo, dominating front grille, grill के सराउंडिंग यहाँ पे क्रोम इंसर्ट, हेडलैम्प्स वगैरह आपको नॉर्मल से हैलोजन बेस यहाँ पे मिलेंगे इस वेरिएंट के साथ। इसी में यहाँ पे इंडिकेटर्स की प्लेसमेंट। इसके बाद नीचे यहाँ पे देखेंगे तो क्रोम इंसर्ट पूरा एल शेप में, फॉग लैम्प्स की हाउसिंग मिलती, बाद में चाहे तो एज एक्सेसरीज यहाँ पे लगवा सकते हैं। ये इसका नीचे का पूरा engine and suspension setup. Ground clearance आपको इस कार में मिलेगा दो सौ पाँच मिलीमीटर का। यहाँ पे डुअल वाइपर एंड वॉशर की प्लेसमेंट। इसके बाद चलते गाड़ी की साइड प्रोफाइल की तरफ, तो साइड से भाई साहब देखेंगे काफ़ी सही से लग रही है ना, थोड़ी फीकी फीकी लग रही है। रीजन क्या यहाँ पे कोई भी व्हील, कोई भी व्हील कवर्स नहीं लगे हुए हैं। एंड ये नॉर्मल से आपको यहाँ पे मैनुअल फिजिकल की देखने को मिलेगी इस वेरिएंट के साथ। अंदर कोई भी ऑडियो सिस्टम नहीं रहेगा, बट डोर हैंडल्स वगैरह सेम बॉडी कलर रहेंगे। पीछे रहेंगे काफ़ी सारे स्टैंडर्ड यहाँ पे फीचर्स। वारंटी की बात कर लीजिए तो आपको उसमें दो साल पचास हज़ार किलोमीटर के यहाँ पर वारंटी मिलेगी, जिसको चाहें तो आगे भी आप एक्सटेंड करा सकते हैं। और इसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो सोलह इंच के नॉर्मल से स्टील में आपको देखने को मिलने वाले हैं। व्हील कवर्स वगैरह यहाँ पर नहीं रहेंगे, आगे disc brakes, tyre profile one ninety five sixteen के यहाँ पे रहते हैं। इतना कुछ ट्रैवल रहेगा बॉडी एंड सस्पेंशन के बीच में। ब्लैक कलर के देखेंगे पूरी यहाँ पे क्लाइडिंग, नीचे भी रनिंग बोर्ड। फेंडर पे आपको यहाँ पे इंडिकेटर्स की प्लेसमेंट देखने को मिलेगी इस फ्रंट के साथ। यहाँ पे Nissan Magnite की बैजिंग, आउटसाइड मिरर्स यहाँ पे रहते पूरे मैट ब्लैक फिनिश में, मैनुअली एडजस्टेबल, मैनुअली फोल्डेबल रहेंगे। एक पिलर वगैरह भी पूरा ब्लैक कलर के आपको दिए गए हैं। सेम उसी तरह यहाँ पे बी पिलर्स भी इसके देख सकते हैं मैट ब्लैक फिनिश में ही। अंदर आइए आपको दिखाते हैं इसका डैशबोर्ड। भाई साहब पूरा डुअल टोन में, बट भाई साहब Base Model का फील आएगा यहाँ से, कोई भी ऑडियो सिस्टम यहाँ पर नहीं रहेगा। और भाई साहब रहते भी बहुत से फीचर्स है, उसकी बात करेंगे अभी लोग वीडियो के आगे। पीछे की तरफ यहाँ पे फ्यूल कैप फिलर, यहाँ से आप इसमें डलवाएंगे पेट्रोल। फोर्टी लीटर यानी कि चालीस लीटर फ्यूल टैंक कैपेसिटी आपको इसकी देखने को मिल जाएगी। अब भाई साहब देखिए यहाँ से लग रहा है कहीं से आप इसका Base Model का देख रहे हैं, सिर्फ आपको इसमें व्हील कवर्स लगवाने हैं। एंड डायमेंशन की बात कर ले अगर इस कार की तो आपको इसमें उनतालीस सौ चौरानवे मिलीमीटर की इस गाड़ी के यहाँ पे लेंथ यानी कि लंबाई, सत्रह सौ अट्ठावन एम एम की इसके यहाँ पे विथ एंड पंद्रह सौ बहत्तर एम एम की इस कार के यहाँ पे हाइट देखने को मिल जाती है। एंड कॉम्पिटिटर की बात कर ले अगर इस कार की तो इसका सीधा कॉम्पिटिशन रेनॉल्ट काइगर के साथ होता है। काइगर इसकी प्राइस भाई साहब सेम है, लेकिन इसमें आपको मिलते हैं काफ़ी सारे स्टैंडर्ड फीचर जो आपको उस वाली कार में देखने को नहीं मिलेंगे। रियर की तरफ आते हैं, यहाँ से भी एकदम मस्कुलर सी लग रही देखने में। सबसे पहले सेंटर में यहाँ पे देखेंगे निसान का लोगो, बड़ी सी यहाँ पे Magnite की बैजिंग, ये इसकी यहाँ पे बैकलाइट, नॉर्मल वही हैलोजन बल्ब वाली यहाँ पे आपको मिलेंगी।
ऊपर की तरफ रियर वाइपर बेसिक मॉडल से भाई साहब, डिफॉगर, यहाँ पे high mount stop lamp, integrated spoiler, ऊपर जाएंगे रूफ रेल्स। देख रहे हैं भाई साहब कितने सारे फीचर्स, ये सारे फीचर्स आपको काइगर में देखने को नहीं मिलेंगे इसके Base Model में। तो ये इसका यहाँ पर रहता है भाई साहब प्लस पॉइंट। नीचे देखेंगे बम्पर वगैरह पूरा ब्लैकआउट, यहाँ पे कोई भी स्किड प्लेट नहीं रहेगी, वो आपको मिलती है एक्सेल वेरिएंट के साथ। रिफ्लेक्टर्स वगैरह एंड चार रहेंगे रिवर्स पार्किंग सेंसर्स। नीचे का रियर सस्पेंशन सेटअप यहाँ पे इसका देख सकते हैं पूरा, लेफ्ट साइड में इसकी रहेगी एग्जॉस्ट पाइप। तो अब इसके बाद भाई साहब बचा हुआ इसका बूट स्पेस, तो आइए चलते आगे खोलते इसके टेल गेट को। यहाँ पे आपको उसमें मिलने वाला भाई 336 लीटर का बूट स्पेस जो रहेगा इस सेगमेंट के हिसाब से एकदम बेहतरीन सा। पूरा सामान वगैरह यहाँ पे भर दीजिए। तो ये देख रहे हैं ना स्पेस तो भाई साहब इस सेगमेंट के हिसाब से बढ़िया सा। नीचे यहाँ पे इसका स्टेपनी वाला स्पेयर व्हील जो आपको मिलता है चौदह इंचेस का, यानी कि यानी कि दो इंचेस भाई साहब छोटा रहेगा इसका स्पेयर व्हील। यहाँ पे पार्सल ट्रे आपको बाद में लगवानी है जो आप अपने हिसाब से लगवा सकते हैं। टूल किट वगैरह, जैक टूल पाना सब नीचे की तरफ आपको रखा हुआ दिख जाएगा जहाँ पे था इसका स्पेयर व्हील। तो चलिए इसको भी यहाँ पे कर देते हैं बंद। कलर ऑप्शन आप इसका रेड कलर देख रहे हैं, इसके अलावा white, silver, blue, black, brown, ये काफ़ी सारे पे कलर ऑप्शन आपको मिलेंगे इस कार में। तो ये था इसका Base Model जहाँ पे कोई भी व्हील कवर्स आपको नहीं मिल रहे हैं एंड अंदर कोई भी ऑडियो सिस्टम नहीं है, ना ही ये रिमोट सेंट्रल लॉकिंग की। ये भाई साहब एक्सेल वेरिएंट है, ये सारे फीचर्स आपको मिलेंगे। व्हील कवर हो गया, रिमोट सेंट्रल लॉकिंग की, अंदर audio system, glossy black finish में, इलेक्ट्रिक वेजिटेबल, इसका आउटसाइड मिरर्स। तो भाई साहब एक लाख आपको एक्स्ट्रा देना पड़ेगा एक्सेल वेरिएंट के लिए। ये जाएगा सात लाख के आसपास, वो जाएगा आठ लाख के आसपास। तो आप चूज़ कर सकते हैं कि कौन सा आपको वेरिएंट लेना चाहिए। तो लुक्स बड़े से मिले जा रहे हैं, स्टैंडर्ड फीचर्स मिल जा रहे हैं। बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो फोर स्टार रेटेड भाई साहब, ग्लोबल एनकैप ने इस गाड़ी को क्रैश टेस्ट में फोर स्टार की सेफ्टी रेटिंग प्रोवाइड की हुई है। हैंडल्स वगैरह देखेंगे चारों मिलते सेम यहाँ पे बॉडी कलर। अब चलेंगे गाड़ी के अंदर बैठ के देखते हैं इसका स्पेस वगैरह। डोर ट्रिम पूरी डुअल टोन में, ऊपर की तरफ इसका डोर ओपनर, यहाँ पे लॉक अनलॉक वाला नोब, नीचे यहाँ पे पावर विंडोज के कंट्रोल्स, फैब्रिक टच, स्पीकर्स वगैरह आपको बाद में लगवाने पड़ेंगे। बॉटल होल्डर यहाँ पे दिएगा इनकी डोर्स में। ये देखिए इनका पूरा लेआउट सीट्स का। सीट बेल्ट्स के यहाँ पे दो पॉइंट्स रहेंगे। तो चलिए अंदर बैठते बैठ के देखते हैं इसका प्रॉपर स्पेस। सीट्स की फैब्रिक यहाँ पे देख सकते हैं।
और अंदर बैठने के बाद ऐसा देखेंगे पूरा आपको दिखता है पर डुअल टोन में इसका डैशबोर्ड। कोई भी भाई साहब आपको उसमें ऑडियो सिस्टम वगैरह पे देखने को नहीं मिलेगी। मतलब ये लगवाना है, व्हील कवर लगवाना है, रिमोट सेंटर लॉकिंग की, उसके बाद आपकी गाड़ी एकदम तैयार हो जाएगी, रेडी टू ड्राइव। ये आगे का देख लीजिए, भी आगे चल के आपको प्रॉपर दिखाएंगे। उससे पहले यहाँ पे देखिए आपको मिलता है बड़े से स्पेस जहाँ पे अपना खुद भी छोटा मोटा सामान और रख सकते हैं। कोई भी रेयर एसी वेंट्स आपको नहीं मिलेंगे, ये आपको ऑफर किया जाता है इसके एक्सवी वेरिएंट्स यानी कि टॉप मॉडल में। हब वगैरह भी नहीं है, ये देख रहे हैं ना, तो आराम से अगर मान लीजिए तीसरा बंदा भी बैठेगा तो यहाँ पे इजली बैठ जाएगा, कोई भी इसको ज़्यादा प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ेगी। इधर की देखेंगे डोर ट्रिम वगैरह, यहाँ पे इसका ग्रैब हैंडल हो गया, हुक हो गया, ये इसका छोटा सा क्वार्टर ग्लास। पार्सल ट्रे वगैरह यहाँ पे नहीं रहेगी, बाद में चाहे तो यहाँ पे लगवा सकते हैं। उसके बाद उसके ऊपर कुछ भी यहाँ पे सामान रख लीजिए। और कहने को Base Model है भाई साहब, ये देखिए हेडरेस्ट वगैरह ना, ये भी आपको एडजस्टेबल यहाँ पे देखने को मिलते हैं। ये पन्नी वगैरह लगी उधर, इसको पूरा आपको खोल के दिखाते हैं अभी। तो बेसिक मॉडल से यहाँ पर adjustable headrest, rear wiper, defogger, spoiler, roof rails and आगे जाएंगे तो यहाँ पर रहेंगे चारों पावर विंडोज के कंट्रोल्स। ये काफ़ी सारे फीचर्स आपको मिलते हैं जो इस सेगमेंट की आपको दूसरी गाड़ी में देखने को नहीं मिलेंगे।
तो ये आपने देख लिया इधर का पूरा प्रॉपर स्पेस वगैरह, और अभी निकलेंगे बाहर तो उससे पहले यहाँ पे भाई साहब लेग रूम देख लीजिए। ये रहने वाला है इसके यहाँ पे लेग रूम, नी रूम वगैरह, मतलब इस प्राइस पॉइंट को देखते हुए ना स्पेस भी ठीक ही ठाक आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। दो बंदे आराम से बैठेंगे, थर्ड पर्सन बैठेगा तो थोड़ा सा पे कंजेस्टेड हो सकता है। आइए अब चलते गाड़ी के बाहर। यहाँ पे डोर्स में हो गया चाइल्ड लॉक वगैरह। यहाँ पे देखते तो पूरा आपको मैट ब्लैक फिनिश दिया गया लास्ट वाले पिलर्स के पास। बी पिलर वगैरह पूरे यहाँ पे ब्लैक आउट एंड ये इसका डोर हैंडल। अंदर जाने के लिए भाई साहब इसी मैनुअल की से ही आपको इसको लॉक अनलॉक करना पड़ेगा कुछ इस तरह। तो ये हो गई भैया लॉक, पीछे वाली देखेंगे तो ये नहीं हुई, मतलब कि यहाँ पे आपको मैनुअल सेंटर लॉकिंग भी देखने को नहीं मिलेगी। अब आइए चलते हैं अंदर। डोर ट्रिम वगैरह देखेंगे पूरी डोल टोन में यहाँ पे रहेगी। ये रहेंगे इसके चारों यहाँ पे पावर डोर्स के कंट्रोल्स, डोर ओपनर, यहाँ पे मैनुअली एडजस्टेबल, फोल्ड भी हाथ से करना पड़ेगा, एडजस्ट भी आपको भी करना पड़ेगा इसी डंडी से। फैब्रिक टच वगैरह यहाँ पे रहेगा। ये इसका लॉक अनलॉक वाला नोब, नीचे जाएंगे तो स्पीकर्स वगैरह बाद में लगवा लीजिए। बाकी बॉटल होल्डर का स्पेस यहाँ पे मिल जाता है इनकी डोर्स में। सीट्स वगैरह मैंने आपको दिखाई दी सारी यहाँ पे फैब्रिक की रहेंगी। यहाँ पे सीट रिक्लाइन का ऑप्शन, नीचे जाएंगे तो यहाँ पर इसका फ्यूल लीड ओपनर, ये इसके मैनुअल ट्रांसमिशन के एबीसी पैडल्स। आगे का बोनेट खोलना है तो उसका लीवर दिया गया यहाँ पे, यहाँ से खींच के आगे का बोनेट खोल सकते हैं। और बेसिक मॉडल से आपको उसमें ट्रैक्शन टीपीएमएस वाले फीचर्स मिलेंगे। तो यहाँ पे होगा ट्रैक्शन वाला स्विच, इधर जाएंगे हेडलैम्प रजिस्टर वाला स्विच, और अब लगाएंगे इसकी चाबी को, फिर बैठते कार के अंदर। तो भाई अभी आ चुके हैं यहाँ पे इस बेस फ्रंट के अंदर। ये देख लीजिए इसका भाई साहब पूरा डैशबोर्ड पूरा खाली खाली सा लग रहा है ना। ये आपको लगवाना है रिमोट सेंटर लॉकिंग के लगवाना है, व्हील कवर्स लगवाने। बाकी भाई साहब इतनी सारी चीजें तो आपको Base Model से ऑफर की जा रही है इस कार में। सबसे पहले ऑन करेंगे इसका इग्निशन, तो पूरा डिजिटल आपको देखने को मिल जाता है इसका एक क्लस्टर। स्टीयरिंग व्हील की बात करें तो यहाँ पे निसान का लोगो, ये पूरी देख रहे हैं ना भाई साहब, पूरा सिल्वर फिनिश आपको दिया गया इसके स्टीयरिंग व्हील में। एडजस्टमेंट की बात कर ली जाए तो ये आपको यहाँ पे टिल्ट, टिल्ट एडजस्टेबल यहाँ पे देखने को मिलती है इसकी स्टीयरिंग। इस साइड जाएंगे तो यहाँ पर रहेंगे इसके हेडलैम्प्स के कंट्रोल्स, यहाँ पे वाइपर्स के कंट्रोल्स, क्लस्टर देखेंगे पूरा डिजिटल। लेफ्ट साइड में ऑन करके दिखाते हैं। लेफ्ट साइड में आपको मिलेगा इसका आरपीएम मीटर। इधर जाएंगे तो फ्यूल गेज वाली इन्फॉर्मेशन, यहाँ पे नीचे की तरफ ऊपर टेम्परेचर वाले बास, बाकी यहाँ पे चेक लाइट्स वगैरह, बीच में इसके MID screen, multi information display, trip A, trip B, उसी के बाद रेंज, और यहाँ पे देखेंगे एवरेज वगैरह हो गया, फ्यूल यूज़ हो गया, service interval, set tyre pressure, TPMS car में कितनी वो आपको नहीं दिखाई देगा, कम होगा तो यहाँ पे चेक लाइट आपको देखने को मिल जाएगी टीपीएमएस वाली। ये सब आपने देख लिया। अब आते डैशबोर्ड की तरफ, पूरा डुअल टोन में भाई साहब आपको देखने को मिलता है इसके Base Model का। यहाँ पे एसी वेंट्स के सराउंडिंग पूरा देखेंगे सिल्वर फिनिश, ऑडियो सिस्टम आपको भाई साहब लगवाना पड़ेगा बाद में। टच स्क्रीन टू डिन जो भी लगवाना हो टच वाली लगवा के बड़ा रिवर्स पार्किंग कैमरा लगाइए, उसके बाद आपकी गाड़ी एकदम हो जाएगी बेहतरीन सी। हैजार्ड लाइट का स्विच, यहाँ पे बूट अनलॉक का बटन यहाँ पे आपको दिया गया। बाकी ये देखेंगे डिफॉगर का स्विच आपको बेसिक मॉडल से देखने को मिल जाएगा। मैनुअल एसी आपको ऑफर किया जाता है इस Base Model के साथ। यहाँ पे अपना फोन वगैरह रख लीजिए। एंड एक्सेल में अगर आप जाएंगे ना तो वहाँ पे मिलेगा फुल्ली ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल। बारह वोल्ट का चार्जिंग आउटलेट यहाँ पे आपको देखने को मिलने वाला है। बाकी स्पेस वगैरह बढ़िया सा रहेगा जहाँ पे अपना खुद भी खाने पीने या छोटा मोटा सामान और रख सकते हैं। फाइव स्पीड इसका देखेंगे मैनुअल ट्रांसमिशन, यहाँ पे इसकी हैंड ब्रेक, दो ग्लास होल्डर्स, पीछे वालों के लिए बड़ा सा स्पेस, डोर ट्रिम पूरी डुअल टोन में। एयरबैग्स आपको मिलेंगे दो, एक हो गया वहाँ पे, दूसरा हो गया यहाँ पे। ये डुअल एयरबैग रहेगा स्टैंडर्ड इस कार में।
ग्लव बॉक्स में इतना कुछ स्पेस रहता है भाई साहब, इतना नहीं बहुत डीप स्पेस है, देखिए कितना गहरा स्पेस है। तो यहाँ पे अपना अच्छा खासा सामान रख सकते हैं, डॉक्यूमेंट्स वगैरह। मैनुअली इसका एडजस्टेबल देखेंगे, यहाँ पे I R V M roof light आपको मिलेंगी, यहाँ पे पीली वाली। इधर जाएंगे तो सनवाइजर में रहेगा टिकट होल्डर। इस साइड यहाँ पे वैनिटी मिरर देखने को मिल जाएगा। बाकी ग्रैब हैंडल वगैरह देख लीजिए, इधर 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 तीनों तरफ आपको बड़े से दिए गए हैं। पीछे हम लोगों ने पे बैठ के देख ही लिया तो भाई साहब छः लाख से इसका ये एक्स रूम Base Model स्टार्ट होता है।
इसको देखिए छः लाख से
तो भाई साहब प्राइस पॉइंट को देखते हो ना, जिस प्राइस में भाई साहब हैचबैक आती है उसमें आपको मिल रही है यहाँ पे फोर स्टार रेटेड ये मस्कुलर एसयूवी कार। बाकी आपको कैसा लगा इसका इंटीरियर आप मुझे बताएगा कमेंट सेक्शन में। तो आइए ऑफ करते हैं इसके इग्निशन को, चलते गाड़ी के बाहर, फिर बात करते हैं इसके engine spec, pricing and features के बारे में। तो ये आपने देख लिया इसके अंदर का पूरा यहाँ पे डैशबोर्ड वगैरह। अब सबसे पहले निकालते हैं इसकी चाबी को और बंद करेंगे डोर को, फिर बात करते हैं इसके इंजन स्पेक के बारे में। तो ये आप इसका देख रहे हैं पे 1.0 लीटर 3 सिलेंडर पेट्रोल इंजन ऑप्शन, जिसमें आपको वही 72 पीएस की पावर 96 एनएम का टॉर्क मिल जाएगा। समथिंग में मिलता है 18 से 19 के का माइलेज इस कार के साथ। तो यहाँ पे अगर आपको भाई साहब पावर फिगर कम लग रही है तो आप जा सकते हैं इसके 1.0 लीटर टर्बो पेट्रोल में, उसमें आपको मिलेगी 100 पीएस की पावर एंड 160 एनएम का टॉर्क, समथिंग में मिलेगा 18 से 19 के का माइलेज इस कार के साथ। और अब फाइनली बात आती है इसकी प्राइसिंग की। अगर आप इसका Base Model XE लेते तो आपको पड़ने वाला है छः लाख एक्स रूम एंड वही जाएगा समथिंग सात लाख के आसपास on road Lucknow. Safety features में आपको इस कार में ABS with EBD, dual airbag, reverse parking sensor, speed alert system, seat belt warning, traction, TPMS में काफी सारे फीचर्स आपको देखने को मिल जाते हैं इस 4 स्टार रेटेड मस्कुलर एसयूवी कार के साथ। तो यही था आज का हमारा वीडियो Nissan Magnite पे। सो अगर आज का हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक जो कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। And special thanks Dream Nissan VIP road Lucknow, जिन्होंने वीडियो बनाने का मौका दिया। इनकी सारी कॉन्टैक्ट डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगी। तो मैं Sunil फिल्म आपको किसी बेहतरीन वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।